जय हिंद। Mata Jwalamukhi Vigyan Sansthan यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज हम लोग भौतिकी के अंतर्गत स्थिर वैद्युतिकी खंड से एक नए टॉपिक विद्युत चालक, विद्युत रोधी और अर्धचालक पदार्थ की अवस्था का अध्ययन करेंगे। तो मैं बारह क्लास के छात्र छात्राओं से अनुरोध करूंगा कि आप लोगों के पास जो इस चैनल से प्रसारित होने वाला वीडियोस है, किसी भी माध्यम से, फेसबुक के माध्यम से या शिक्षा से जुड़े किसी भी व्हाट्सएप ग्रुप से यदि पहुंचता है तो आप ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें, ताकि मैं जो आपके लिए बारह क्लास के भौतिकी के वीडियोस को अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशंस आपको प्राप्त हो सके और आप क्रमवार तरीके से प्रत्येक टॉपिक का अध्ययन कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग आज के टॉपिक को कि आवेश के प्रवाह के अनुसार हम लोग इस ब्रह्मांड में पाए जाने वाले पदार्थ को तीन रूप में विभक्त करते हैं, तीन रूप में वर्गीकृत करते हैं। तो सबसे पहला पदार्थ विद्युत चालक, जिसे हम लोग Conductor कह देते हैं अंग्रेजी में। उसके बाद दूसरा पदार्थ विद्युत रोधी, जिन्हें हम insulator कह देते हैं, और तीसरा पदार्थ जो अर्धचालक होता है, जिसे Semiconductor कहते हैं। तो हम पदार्थ की इन तीनों अवस्थाओं की चर्चा करेंगे। तो सबसे पहला पदार्थ है विद्युत चालक, Conductor. तो Conductor हम कहेंगे किसे, यानी विद्युत चालक पदार्थ किसे कहेंगे कि वैसे पदार्थ जिनसे होकर आवेश का प्रवाह आसानी से हो सके, सुगमता से हो सके, तो उस तरह के पदार्थ को हम विद्युत चालक पदार्थ बोल देंगे, Conductor बोल देंगे। तो अब कोई पदार्थ Conductor क्यों कहलाता है या Conductor कैसे हो जाता है, कैसे बनता है, तो इसके लिए हमने लिख दिया है कि यदि हमारा प्रश्न हो कि कोई पदार्थ विद्युत का चालक किन स्थितियों में होता है, तो कि विद्युत चालक पदार्थ में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या बहुत अधिक होती है, जो पदार्थ के भीतर गति के लिए अपेक्षाकृत स्वतंत्र होते हैं, और ये स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन ही आवेश को इन पदार्थ के भीतर एक सिरे से दूसरे सिरे तक ढोते हैं, अर्थात गति करने में सहायता करते हैं। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि, कि कोई भी पदार्थ चालक पदार्थ के रूप में कब होता है, जब उस पदार्थ के अंदर मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या, स्वतंत्र इलेक्ट्रॉनों की संख्या मौजूद रहती है तो वे पदार्थ चालक हो जाते हैं। तो हम इस प्रकार से भी परिभाषा दे सकते हैं कि विद्युत चालक पदार्थ किसे कहते हैं, तो वैसे पदार्थ जिनके अंदर मुक्त इलेक्ट्रॉनों अर्थात स्वतंत्र इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज्यादा मात्रा में मौजूद रहती है वे पदार्थ विद्युत चालक पदार्थ होते हैं, क्योंकि किसी पदार्थ में स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन ही विद्युत के चालन में सहायक होता है। तो इस तरीके से हम विद्युत चालक पदार्थ को परिभाषित कर लिए कि विद्युत चालक पदार्थ को क्या है, कोई पदार्थ विद्युत चालक क्यों होता है। एग्जाम्पल के रूप में यदि आप देखिए कोई सा भी धातु लेते हैं, किसी धातु के वायर्स को लेते हैं, रॉड्स को लेते हैं, तो हम उन वायर्स में मान लीजिए कि हमने एक रड ले लिया, एल्यूमिनियम मेटल का रड ले लिया, एल एल्यूमिनियम धातु है और यह विद्युत चालक है, विद्युत का चालक। अब ये विद्युत चालक क्यों है, तो इसके लिए हमने देखा कि जिन पदार्थों में क्या है, मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या बहुत अधिक होती है और उनके मुक्त इलेक्ट्रॉन उन पदार्थों के अंदर गति करने के लिए क्या होते हैं, स्वतंत्र होते हैं। अर्थात ये जो मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं वो मुक्त इलेक्ट्रॉन ब्राउनी गति करते रहते हैं, इनकी कोई निश्चित गति की दिशा नहीं होती है। तो जैसे हम यदि एल्यूमिनियम की बात करें, एल्यूमिनियम के एक परमाणु की बात करें तो एल्यूमिनियम की परमाणु संख्या तेरह होती है ना, Z इक्वल टू तेरह, अर्थात इसमें प्रोटॉन की संख्या, इसके नाभिक में प्रोटॉन की संख्या कितनी, तेरह, और इलेक्ट्रॉन की संख्या भी कक्षा में तेरह। तो अब हम देखते हैं कि जब इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं तो इसके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन और तीसरी कक्षा में तीन इलेक्ट्रॉन। तो कोई पदार्थ चालक क्यों हो जाता है, तो क्या होता है ना, उसके लिए इसका मतलब है कि नाभिक से जब किसी पदार्थ के बाह्यतम कक्षा के इलेक्ट्रॉन पर बल, आरोपित बल कमजोर होता है तो जिसकी वजह से ये कक्षाएं समाप्त हो जाती हैं, बाह्यतम कक्षा समाप्त हो जाती है और इसके जो इलेक्ट्रॉन, बाह्यतम कक्षा के इलेक्ट्रॉन होते हैं वो परमाणु के नाभिकीय बल से स्वतंत्र हो जाते हैं। ये अब ये तीन इलेक्ट्रॉन क्या हो गए, स्वतंत्र हो गए।
अब ये स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन पदार्थ के अंदर गति करने के लिए क्या है, स्वतंत्र है कि किसी भी दिशा में ये गति कर सकते हैं। और ये स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन ही जब हम ऐसे पदार्थ जिनमें मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या, स्वतंत्र इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज्यादा हो जाती है, तो ये स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन बाहर से दिए गए आवेश को एक सिरे से दूसरे सिरे तक या संपूर्ण सतह तक गति करवाने में सहायता करते हैं, जिसके कारण ऐसे पदार्थ क्या हो जाते हैं, विद्युत के चालक हो जाते हैं, विद्युत चालक हो, कहलाते हैं। तो इस तरीके से हम बहुत सारे पदार्थ, जैसे हम लोगों का शरीर भी विद्युत चालक है, सभी धातुएं विद्युत के चालक हैं, जानवरों के शरीर भी क्या है, विद्युत के चालक हैं। तो इस तरीके से हमने विद्युत चालक की परिभाषा पढ़ ली और विद्युत चालक कोई पदार्थ किन स्थिति में बन जाता है तो इसको समझ लिया। अब हम दूसरी बात कि धातुओं की विद्युत चालक, कि जितने भी धातु होते हैं वो विद्युत के सुचालक होते हैं। तो ज्यादातर धातुओं की विद्युत चालकता जो होती है, यानी उसके विद्युत के चालन का जो गुण होता है, यानी ten to the power seven ohm inverse के क्रम में होती है। कितने? Ten to the power seven ohm inverse के क्रम में होती है। इन सारे फैक्टर्स को याद रखना चाहिए क्योंकि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में पूछा जा सकता है। अब देखिए कि जब विद्युत का चालन होता है तो एक घटना हमें देखने को मिलती है, विद्युत का क्षरण ना। तो विद्युत का क्षरण कैसे होता है? विद्युत के क्षरण की प्रक्रिया में यदि हम लोग क्या करते हैं, अभी हमने एक प्लास्टिक का पेन रखा है, मार्कर रखा है। अब यदि हम इसको अपने बाल पर घसें, घर्षण करवाएं बाल के साथ, तो हमारे बाल से इलेक्ट्रॉन निकलकर मार्कर की सतह पर, क्योंकि ये प्लास्टिक का बना हुआ है, मार्कर की सतह पर स्थिर हो जाता है। यानी अब ये क्या है, तो ये पदार्थ कुचालक पदार्थ है, प्लास्टिक कुचालक होता है। तो अब यहाँ इस जगह पे यदि आवेश मौजूद है तो यह आगे की ओर गति नहीं कर पाता है, तो यहाँ आवेश का क्षरण नहीं होता है। लेकिन यदि हम लोग क्या करें, एक धातु की छड़ को लेकर के अपने बाल पर रिब करें, घर्षण करवाएं, तो इस स्थिति में हमारे बाल से कुछ इलेक्ट्रॉन निकलकर धातु की कंघी या धातु के छर इस पर जमा हो जाएंगे और ये धातु का छर जो होगा या धातु की कंघी जो होगी वो चालक है, विद्युत का चालक है। और हमारा हाथ ये भी विद्युत का चालक है क्योंकि हम मानव हैं और हमें भी स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन मौजूद हैं। तो आवेश इलेक्ट्रॉन हमारे बालों से निकलकर धातु के छर से होते हुए, हमारे हाथ से होते हुए, और हमारी पृथ्वी भी क्या है, विद्युत की सुचालक है। तो अब यहां से कि बाल से जब इलेक्ट्रॉन निकला तो उसे सुचालक पदार्थ का संपर्क मिला और अंततः सुचालक पदार्थ पृथ्वी से जाकर के जुड़ गया, जिसके कारण यदि धातु की कंघी पर हम आवेश को देखना चाहें या आवेश को मापना चाहें तो हम उसे मेजर नहीं कर पाते हैं, क्योंकि धातु की छर या धातु की कंघी क्या हो चुकी है, आवेशहीन हो चुकी है, क्योंकि इस पर जो मौजूद आवेश था वो सुचालक पदार्थों से होते हुए कहाँ, पृथ्वी में चला गया। तो इस तरीके से इस यह प्रक्रिया ही क्या कहलाती है, विद्युत का क्षरण या घटना आवेश का क्षरण कहलाती है। और यह प्रक्रिया क्या कहलाती है, तो भूसंपर्कन या भूयोजन। तो इस तरीके से हमने आवेश के क्षरण को देखा और यह प्रक्रिया क्या कहला जाती है, भूयोजन या भूसंपर्कन। कि जब हम किसी आवेश को, सामान्य रूप में यदि बोलें कि जब हम किसी आवेश को किसी विद्युत चालक से होते हुए जमीन के साथ संपर्कित कर देते हैं तो यह प्रक्रिया आवेश का क्या कहलाती है, भूयोजन कहलाती है, या आवेश का क्षरण या घटना आवेश का क्षरण कहलाती है। तो अब इस भूयोजन की प्रक्रिया को हम लोग अपने घरेलू विद्युत परिपथ में देख सकते हैं। इससे हमें क्या होता है, हमारे हमारे घरों में जो महंगे महंगे विद्युतीय उपकरण का प्रयोग करते हैं, यदि परिपथ में ज़्यादा एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित हो जाए तो हमारे महंगे विद्युतीय उपकरण जल सकते हैं, खराब हो सकते हैं। तो ज़्यादा विद्युत धारा को यदि हम कंट्रोल करना चाहें, नियंत्रित करना चाहें, तो भूयोजन की प्रक्रिया को निश्चित तौर से अपने घरेलू परिपथ में अपनाएं। इससे होगा क्या कि आपके जो महंगे विद्युतीय उपकरण हैं वो नष्ट होने से बच जाएंगे। आप अपने घरेलू परिपथ में देखते होंगे कि आपका जो बोर्ड होता है, जो मेन बोर्ड होता है, उस मेन बोर्ड में जो आपकी मेल प्लग्स लगे होते हैं, जिससे आप लोग किसी विद्युतीय यंत्र को लाइट्स देते हैं, सॉरी थोड़ा बड़ा करके देखते हैं, आप फीमेल प्लग देखते होंगे। आप, आपने क्या किया, पोल से एक फेज वायर लाया, एक अर्थ वायर लाया और एक हॉल, फीमेल हॉल अपना लोग देखते हैं। और इस हॉल को, यह हॉल इसलिए दिया जाता है कि ताकि आप एक वायर भूयोजित कर एक वायर इस तीसरे हॉल के साथ जोड़ दें। अब हम क्या किए, यहां पोल से एक फेज लाइन और एक अर्थ लाइन ले लिया, लेकिन ये तीसरा जो फीमेल हॉल है उससे हम क्या करते हैं, भूयोजित कर देते हैं। इस भूयोजन से हमें लाभ क्या होता है कि भूयोजन की प्रक्रिया से जो हमारे महंगे विद्युतीय उपकरण होते हैं उनमें आपने देखा होगा कि जब भी, जैसे आप कंप्यूटर, कंप्यूटर के सीपीयू को लें, laptops, fridge, AC, washing machines, इन सब में पावर लाइन देने, पावर देने के लिए जो आप वायर्स ले, लेते हैं उन वायर्स में हमें इस तरीके की संरचना दिखाई देती है। इसमें तीन मेल प्लग्स होते हैं जिन्हें हम यहाँ अपने बोर्ड के साथ कंडक्ट करते हैं। तो अब ये एक, एक से क्या होगा, फेज लाइट आएगा, दूसरे से जो पोल से अर्थ लाइट आ रहा है, अब <coughs> तीसरा, तीसरा कौन है, तीसरा ये भूयोजित वायर के साथ कंडक्ट होगा। अब ऐसा कैसे, ऐसा क्यों है, तो हम पहले देखते हैं, इस परिपथ को पूरा करते हैं और तीसरा वायर जो है इसके साथ कंडक्ट होगा। क्यों? क्योंकि ये यहां जो हमारा अर्थ वायर है, जो पोल पर से आया हुआ अर्थ वायर है, ये, ये तीनों वायर्स आकर के हमारे विद्युतीय यंत्र में प्रवेश करता है और ये अर्थ वायर, भूयोजित वायर और पोल पर का अर्थ वायर दोनों एक साथ यहां विद्युतीय उपकरण के बॉडी के साथ अटैच्ड रहता है, ताकि जब विद्युत धारा प्लस से होते हुए आए और माइनस से होकर निकल जाए। तो इस स्थिति में यदि फेज वायर से अधिक एम्पियर की विद्युत धारा, जितनी विद्युत धारा हमारे विद्युतीय यंत्र को आवश्यक है, जितने एम्पियर की विद्युत धारा, उससे अधिक एम्पियर की यदि विद्युत धारा हमारे विद्युतीय यंत्र में प्रवाहित हो जाए तो अतिरिक्त विद्युत धारा का मान क्या हो जाए, भूयोजित वायर के द्वारा क्षरित हो जाए, जिससे हमारा विद्युतीय यंत्र क्या होता है, नष्ट होने से बच जाता है। तो इस तरीके से आप निश्चित तौर से क्या करें, अपने घरेलू परिपथ में भूयोजित वायर का प्रयोग करें, इससे आपके विद्युतीय यंत्र जल्दी जल्दी खराब होने से बचते हैं। तो हमने भूसंपर्कन की प्रक्रिया को पढ़ लिया। अब हम लोग पढ़ेंगे दूसरे पदार्थ, विद्युत रोधी पदार्थ अर्थात insulators, कि विद्युत रोधी पदार्थ क्या है, किन्हें, किन पदार्थों को हम विद्युत रोधी पदार्थ कहेंगे। तो अब हम चलते हैं कि कोई पदार्थ विद्युत रोधी पदार्थ तब कहलाता है जब क्या, क्या होता है, उनसे होकर हम आवेश को प्रवाहित करते हैं और आवेश की बहुत अल्प मात्रा, अत्यंत अल्प मात्रा प्रवाहित हो पाती है, यानी जिस आवेश के प्रवाह को हम अनुभव नहीं कर पाते हैं, अपने शारीरिक स्थिति से उसे अनुभव नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उससे अधिक विद्युत धारा हमारे शरीर में फ्लोट होते रहती है, प्रवाहित होते रहती है। तो इस, जिसके कारण, जिसके कारण हम लोग क्या कर सकते हैं, विद्युत रोधी पदार्थ से प्रवाहित होने वाली धारा का अनुभव नहीं कर पाते हैं और हम बोल देते हैं कि ये पदार्थ क्या है, विद्युत रोधी पदार्थ है, जैसे प्लास्टिक, लकड़ी, कांच, पोर्सेलेन। तो इन सारे पदार्थों को हम लोग विद्युत रोधी पदार्थ के रूप में रखते हैं। और विद्युत रोधी पदार्थ, पदार्थ के विद्युत रोधी होने का भी कुछ ना कुछ तो कारण होगा कि किसी पदार्थ के विद्युत रोधी होने का मुख्य कारण क्या है कि उस पदार्थ से, उस पदार्थ में स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन अर्थात मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या बहुत कम होती है, यानी नहीं के बराबर होती है। इसलिए कि यदि कोई पदार्थ है और उस पदार्थ का एक परमाणु है, तो परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है और कक्षा में इलेक्ट्रॉन है। यदि किसी पदार्थ का परमाणु क्या कर रहा है, अपने बाह्यतम कक्षा के इलेक्ट्रॉन पर मजबूत नाभिकीय बल आरोपित कर रहा है, तो वो इलेक्ट्रॉन अपनी कक्षा से मुक्त नहीं हो पाएगा और स्वतंत्र नहीं हो पाएगा, जिसके कारण पदार्थ में स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन की संख्या नहीं होगी और स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन की संख्या बहुत कम होने के कारण वह पदार्थ आवेश को बहुत कम मात्रा में एक सिरे से दूसरे सिरे तक या नहीं के बराबर जाने देगा, माइनस में हो जाता है। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि यदि किसी पदार्थ का नाभिक उसके बाह्यतम कक्षा के इलेक्ट्रॉन पर मजबूत नाभिकीय बल आरोपित कर रहा है तो वो अपने बाह्यतम कक्षा के इलेक्ट्रॉन को मुक्त नहीं होने देगा, और यदि बाह्यतम कक्षा के इलेक्ट्रॉन स्वतंत्र अवस्था में नहीं आते हैं तो वे पदार्थ आवेश का चालन नहीं कर पाएंगे, और आवेश का चालन यदि नहीं कर पाए तो हम बोल देंगे कि ये पदार्थ क्या है, विद्युत रोधी पदार्थ है। तो इस तरीके से हम विद्युत रोधी पदार्थ के बारे में समझ गए। अब देखिए हम लोग आगे बात करते हैं इसके उदाहरण कांच, लकड़ी, पोर्से, पोर्सिलेन, प्लास्टिक। अब कुछ ठोस पदार्थ की विद्युत चालकताएं क्या होती हैं, अत्यंत न्यून ten to the power minus ten एवं ten to the power minus twenty ohm inverse के क्रम की होती हैं। तो इतने क्रम की विद्युत चालकता वाले पदार्थ क्या हो जाते हैं, विद्युत रोधी पदार्थ हो जाते हैं। ये पदार्थ विद्युत रोधी होते हैं। अब इसके बाद जो हमारा पदार्थ का तीसरा रूप होता है आवेश के प्रवाह के अनुसार, उसे हम अर्धचालक कहते हैं, Semiconductor कहते हैं। तो वैसे पदार्थ, अब इसको हम परिभाषित कैसे करेंगे कि वैसे पदार्थ जिनसे होकर विद्युत आवेश का प्रवाह विद्युत चालक पदार्थ से कम और विद्युत रोधी पदार्थ से अधिक होता है, तो इस तरीके, इस तरह तरह के पदार्थ को हम लोग क्या बोल देंगे, अर्धचालक पदार्थ बोल देंगे। फिर से एक बार कि वैसे पदार्थ जिनसे होकर विद्युत आवेश का चालन विद्युत रोधी पदार्थ से कम, सॉरी विद्युत चालक पदार्थ से कम और विद्युत रोधी पदार्थ से अधिक होता है, उसके मध्यम क्रम में होता है, तो इस तरीके के पदार्थ को हम अर्धचालक पदार्थ कह देते हैं। तो हमने <coughs> आवेश के प्रवाह के अनुसार पदार्थ को तीन भाग में वर्गीकृत कर लिया और उसका एक एक करके अध्ययन किया। मैं एक बार फिर से बारह कक्षा के छात्र छात्राओं से अनुरोध करना चाहूंगा कि आपको किसी भी माध्यम से, फेसबुक के माध्यम से या शिक्षा, शिक्षा से जुड़े <coughs> व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से आपके पास यदि वीडियोस पहुंचता है तो आप कक्षा बारह के Physics की अच्छे ढंग से तैयारी के लिए आप Mata Jwalamukhi Vigyan Sansthan यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और इसी तरह हम क्या करेंगे, प्रत्येक टॉपिक को, संपूर्ण किताब के प्रत्येक टॉपिक को बेहतर ढंग से एनालाइज कर आपके लिए प्रस्तुत करेंगे और हम समझेंगे कि हम अपने छात्र छात्राओं के लिए कुछ काम किया। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।